परिचय रीना अपने मातापिता के साथ विज्ञान संग्राले को देखने जा रही है वह केवल आठ साल की है किन्तो फिर भी वह विज्ञान के अन्ने तथ्यों को जानने के लिए बहुत उस्सुख है संग्राले में पहुँचकर वह अनेक प्रकार के वैज्ञानिक उपकरणों को देखकर अतिप्रसन है वहा प्रत्यक उपकरण का कार्रे तथा उसके आविश्कारक के बारे में जानना चाहती है उसके मातापिता उसके सभी प्रशनों का धैरे पूर्वक उत्तर दे रहे हैं इस सथ्याय में आओ कुछ महत्पून आविश्कार तथा उनके आविश्कारकों के बारे में जाने कुछ पुराने आविश्कारों के आविश्कारकों के नाम जानना आविश्कारों के कारे की सूची बनाना भाप के इंजन का आविश्कार भाप का इंजन एक ऐसा उश्मा इंजन है जो की भाप को इंधन के रूप में प्रयोग करता है तथा इंजन को शक्ति प्रदान करता है 1775 में जेम्स वॉट ने भाप के इंजन का अविशकार किया था हवाई जहाज का अविशकार विल्बर राइट तथा और्विल राइट नामक राइट बंधूं ने पहला हवाई जहाज बनाया तथा उड़ाया था 17 दिसंबर 1903 को संयुक्ते राज्य अमेरिका के उत्तरी करोलीना के तट पर उन्होंने अपना पहला हवाई जहाज 20 फीट की उँचा ही तक उड़ाया ये उड़ान 12 सेकंड में पूरी हुई तथा इसने लगभग 120 फीट दूरी तैकी थी मुद्रण यानि प्रिंटिंग प्रेस का आविशकार मुद्रण यानि प्रिंटिंग प्रेस एक ऐसी युक्ती है जो किसी कागस पर लिखे लेक की कई प्रतियां यानि कौपी निकालने में प्रियोग होती है इसका आविशकार सन 1440 में योहानेस कूटनबर्ग नहीं किया था विद्धुत बल्ब का आविशकार विद्धुत बल्ब जो हमें प्रकाश देता है एक क्रांतिकारी आविशकार है इसने अंधेरे में काम करना आसान बनाया है विद्धुत बल्ब का आविशकार 1889 में तसिद्ध विज्ञानिक थौमस अलवा एडिसन ने किया था टेलिफून का आविशकार टेलिफून संचार का एक माध्यम है यहाँ दूर रह रहे रिष्टेदारों और मित्रों से हमारी बात कराने में सहायता करता है ग्राहम बेल ने 1886 में टेलिफून का अविशकार किया था डाइनमो का अविशकार डाइनमो एक ऐसा विद्धुत जनरेटर है जो दिष्ट यानि डाइरेक्ट विद्धुत धारा का निर्मार करता है यह कारखानों तथा उद्ध्योगों में बड़ी मशीनों को चलाने में प्रयोग किया जाता है माइकल फैराडे ने 1831 में डाइनमो का अविशकार किया था हमने क्या चर्चा की? सन 1775 में जैम्स वाट ने भाब के इंजन का अविशकार किया था 1903 में राइट बंधुओं ने पहला हवाई जहाज बनाया और उड़ाया था 1440 में युहनेस गूटनबर्ग ने मुद्रण यानी प्रिंटिंग प्रेस का अविशकार किया था 1889 में थॉमस अल्वा एडिसन ने विद्धित बल्व का अविशकार किया था 1876 में ग्रहम बेल ने टेलेफून का अविशकार किया था 1831 में माइकल फेराडे ने डाइनमो का अविशकार किया था 1931 मुदकार किया था,ट है लुमस जा हरे